हेलो बच्चो तो आज हम करने वाले हैं एलेक्ट्रोस्टाटिक्स के दो कॉंसेप्चुल गोसंस है ना बहुत छोटे-छोटे हैं और एसी वर्मा के हैं लेकिन बहुत ही अच्छे गोसंस है और इसमें बहुत सारा कॉंसेप्ट छुपा हुआ है तो इसलिए भी करवाना चाह तो देख लेते हैं प्रॉलम क्या है और क्या उसका solution है तो देखें तो देखें अधिन मैटलिक स्फेरिकल सेल कंटेंज अ चार्ज क्यू ऑन इट पॉयं चार्ज स्मॉल क्यू इस्प्लेज अद दे सेंटर अब दा सेल एंड एन अदर चार्ज क्यू इस प्लेज आउट मतलब हमें इस Q पर force निकालनी है and दूसरा क्या है हमारे पास the force on the central charge due to the cell इस cell के उज़ेस हमें इस पर force निकालनी है ठीक है बहुत अच्छा प्रॉलर में देखो पहला अपन देखते हैं ए पार्ट क्या खह रहा है समझते हो रहे हैं तो the force on the charge placed at the center देखिए इसने लिखा है force force का मतलब होता है हमसे net force पूछी जा रही है कौन से force पूछे है net मतलब सबका resultant जो भी उस पर force आ रही होगी उनका resultant सिर्फ force लिखा है मतलब net force ठीक है अब net force यहापे क्या होगी जानते हैं हमने पड़ा हुआ है कि जो conductor की property होती हम जानते है in2 कि solely किसी भी पॉईंट पर, Metalик है Metalik बतलब Conductor होगा, Conductor के अंदर किसी भी पॉइंट पर किसी भी पॉईंट पर जो हमारी Net Electric वील होती है वो कितनी होती है, zero होती है, हमें पता è Poperty of a Conductor है, ठीक है , तो हमें पता कि यहांपर Net Electric फिल्ट कितनी होगी Zero होगी और net electric shouldísकी वज़ए से होगी इसकी वज़ए से होगी और साधी साथ इस hespर charge ंडिउस हो जाएंगे उसकी वज़ए से विफस्ते उन तीनो की वज़ए से induce charge ब और फोर्स निकाल लिए उस चार्ज को लिख देंगे, multiplied by e net, और e net क्या होगता है, conductor के अंदर, e net होता है, 0, इसलिए f net क्या आगे, 0, तो इसका answer तो होगे 0, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं थी, और बच्चे जल्ली में, इसमें answer दूसरे वाले पार्ट में 0 लगा सकते है इसलिए दूसरा पार्ट में जी आपको समझाना था है, अब यह क्या कह रहा है दूसरा पार्ट, the force on the central charge due to the cell, इस cell की वाज़े सब हमें इस पर charge निकालना है, वाला हमें net की बात नहीं कर रहे है, cell की वाज़े से इस पर, कितनी force act होगी, तो आपको यह समझना पढ़ेगा पहले, देखिए, इसकी वाज़े से electric field यहाँ पर zero होगी, क्योंकि हम यहाँ पर Gaussian surface लेगे तो हमें पता है, जो charge होता है वो, इसके अगर हमें इसकी वाज़े से electric field देखेंगे, तो यहाँ पर लिपको जीरो होगी, तो फ्रांसर zero हो जाएगा, क्या, नहीं, zero नहीं होगा, क क्योंकि इस case में क्या होगा कि यहां पर charges induced हो जाएंगे positive है तो यहां पर कैसे charge induced हो जाएगी negative इस पर है और इस पर कैसे हो जाएगी positive ठीक है तो charge induced हो जाएगी और टर्रणीच क्या होगा है तो तो इंड्यूस के वजह से के वह जिए इस तरफ होगी जबी तो यहां पर net 0 होगी तो इस तरफ होगी जबी जो अपना negative charge जिस्के जिस वज़े से इसतरं होगी और बाइन चार्ज ह्था प्यूजश लें हो dent यह दोनों का net, net अगर हम बात करें तो zero होगा लेकिन अगर सिर्फ हम से cell की वज़े से पूछा जा रहा है मतलब cell कौन सी electric field यहां पैदा कर रही है, cell पे charge induced हो रहे है तो induced electric field यहां पे पैदा कर रही है और फोर्स जो आईगी, वो तोवर्स राइट आईगी, अब बात है कि अगर कोई इसका magnitude पूछ लेगी भाई या कितने magnitude की force आईगी तो आपको induced electric field निकालते आना चाहिए तो induced electric field यहां पे कितनी होगी? induced electric field, मैंने आपने last other lecture में वा मताया हो थोगी कि induced electric field उतनी होगी, इसका magnitude उतना हुआ इसके वाइसे is point charge वेज़े से यह हां पे यहां पे हुआ, जैबी तो net यहां पे क्या होगी, zero और induced electric field का direction क्या होना चाहिए? इसके वह जैसे जो भी इलेक्टिक फील्ड होगी इसके अपोजिट होना चाहिए और मैंगनिटूड सेब होना चाहिए जबी तो यहां पे net zero होगा न तो कितना होगा भाई अगर मैंगनिटूड की बात करें इंड्व दि रखव से यहां पे एलेक्टिक फील्ड की इंड्य की बात करें तो कितना हो जिसना मैंगनिट इस फांट प्ऑई चार्ज परdam चाहिए कितना हो आप खुद बताओ वैटकि की फील्ड से कैसे भी वहोगी K into Q1 upon A square ठीक हैं इतनी होगी तो यहां पे force कि कितनी आ जाय जाएगा अगर हम force की कि बात करें कि इस charge पे force का magnitude कितना जाएगा देखो कि इतना जाएगा charge multiplied by induced electric fields एया फिर्ड टो इंड chart इया फिरिंड कितना आजाएगा q into k q1 upon a square तो कितना आजाएगा k q1 into q upon a square यह force का magnitude हो जाएगा लेकिन हम से स्थे में पूछा गया था force का direction क्या होगा तो direction क्या होगा towards right तो इसका answer 0 जीरो नहीं होगा लेकिन इसका answer 0 होगा क्युक्विक यहां पर net force पूचीगे और यहां पे जो force पूछीगे कि that is due to this spherical cell और spherical cell पे charges induced हो जाएंगे इस वजए से इसकी वजए से यहां पे electric field आईगी induced electric field आईगी है ना जिसकी वजए से इसकी वजए से इस पे force act करेंगे और किस direction पागे positive charge है तो electric field के direction of force exert करती है और अगर यह negative charge होती तो इसकी opposite इसकी force act होती तो मुझे लगता है आपको यह सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा Thank you so much